आज हम आपके लिए बहुत से त्रिकोणमितीय फलनों के उदाहरण लेके आए हैं ताकि आप इन फलनों को अच्छी तरह से समझ सकें। इसके लिए सबसे पहले हम एक समकोण त्रिभुज बनाते हैं। Let's make a right triangle. एक बात का आप ध्यान रखना कि ये त्रिकोणमितीय फलन सिर्फ समकोण त्रिभुज के ऊपर ही लागू होते हैं। तो अगर आप अन्य कोणों के त्रिकोणमितीय फलन ज्ञात करना चाहते हैं तो पहले हमें एक समकोण त्रिभुज बनाना होगा, पर आज हम इसे सीमित रखेंगे समकोण त्रिभुजों तक। तो ये हमारा है समकोण त्रिभुज। मान लेते हैं इस भुजा की लंबाई है सात और मान लेते हैं कि इस भुजा की लंबाई यहाँ पर है चार, और अब हम यहाँ कर्ण यानी हाइपोटेन्यूज की लंबाई ज्ञात करते हैं। इसे नाम देते हैं h। ये तो हम जानते हैं कि h का वर्ग बराबर होगा सात का वर्ग जमा चार का वर्ग के, और पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार भी कर्ण का वर्ग बराबर होगा शेष दो भुजाओं के वर्ग के योग के, equal to the sum of the squares of the other two sides. तो यहाँ h का वर्ग बराबर होगा सात का वर्ग जमा चार का वर्ग के, जो बराबर होगा उनचास जमा सोलह के, 49 प्लस 16। तो उनचास जमा दस होगा उनसठ और जमा छह होगा पैंसठ, will be equal to 65। तो ये h का वर्ग, इसे अलग रंग में लिख लेते हैं, तो h का वर्ग बराबर होगा पैंसठ के। पहले चेक करते हैं, उनचास जमा दस होगा उनसठ और जमा छह होगा पैंसठ, या हम कह सकते हैं कि h बराबर होगा इसके दोनों पक्षों का वर्गमूल के, जो होगा वर्गमूल पैंसठ, स्क्वायर रूट 65। अब हम इसे और सरल नहीं कर सकते, तो ये है तेरह, यानी ये तेरह गुणा पांच के बराबर होगा, और इनमें से कोई भी पूर्ण वर्ग नहीं है, ये दोनों अभाज्य संख्याएं हैं, तो यहां h बराबर होगा वर्गमूल पैंसठ के। अब चलिए ज्ञात करते हैं त्रिकोणमितीय फलन इस कोण का यहां पर, और मान लेते हैं कि ये कोण है थीटा, और इसे हल करने का एक आसान तरीका है कि हम प्रयोग करें सो का टोआ का। इसे यहां लिखते हैं सो का टोआ, और ये एक तरह का सूत्र है सामान्य त्रिकोणमिति फलन साइन, कोसाइन और टेंजेंट को याद रखने का। इसे मैंने अपने एक त्रिकोणमिति के शिक्षक से सीखा था और आज तक मैं इसे भूला नहीं हूं, क्योंकि त्रिकोणमिति में ये बहुत ही उपयोगी साबित होता है। तो चलिए इसका प्रयोग करते हैं। अब मान लेते हैं कि हमें ज्ञात करना है कोसाइन अपने कोण यानी थीटा का। अब लागू करते हैं सो का टोआ। जहां काह परिभाषित करता है कोसाइन के फलन को, तो काह से हमें पता चलता है कि कोसाइन बराबर होगा संलग्न भुजा बटा कर्ण के। Cosine is equal to adjacent over hypotenuse. यहां भुजा चार थीटा का एक भाग है, इसलिए हम इसे थीटा की संलग्न भुजा कहते हैं। हम ये जानते हैं कि कर्ण यानी हाइपोटेन्यूज ये भुजा है यहां पर, इसलिए ये भुजा तो हो नहीं सकती, और केवल एक भुजा इसकी संलग्न भुजा है और कर्ण भी नहीं है, वो है ये भुजा चार। तो संलग्न भुजा यहां पर जो कि इस कोण के बिल्कुल समीप है और इस कोण का अहम भाग है, वो बराबर है चार बटा कर्ण के।
और कर्ण हम जानते हैं बराबर है वर्गमूल पैंसठ के, तो ये होगा चार बटा वर्गमूल पैंसठ के। पर कभी-कभी हमसे कहा जाता है हर का परिमेयकरण करने के लिए, क्योंकि आमतौर पर हम अपरिमेय संख्या नहीं लेते हैं हर में, जैसे कि ये वर्गमूल पैंसठ। अब अगर आप इसे दोबारा लिखना चाहते हैं बिना इस अपरिमेय संख्या के हर में, तो आप अंश और हर दोनों को गुणा कर सकते हैं वर्गमूल पैंसठ से। ऐसा करने से इनके मानों में तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि हम दरअसल एक से गुणा कर रहे हैं, जिससे संख्या में तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, पर इस अपरिमेय संख्या को हम हर में से हटा सकेंगे। तो अंश होगा चार गुणा वर्गमूल पैंसठ और हर होगा वर्गमूल पैंसठ गुणा वर्गमूल पैंसठ, जो कि होगा केवल पैंसठ। तो हमने अपरिमेय संख्या को हटाया नहीं है, पर अब वो अंश यानी न्यूमरेटर में है। अब हम कुछ और त्रिकोणमितीय फलनों के बारे में बात करते हैं। देखा जाए तो बहुत सारे त्रिकोणमितीय फलन हैं, पर वो सब इन्हीं से व्युत्पन्न होते हैं। तो आइए अब साइन ज्ञात करते हैं थीटा का और प्रयोग करते हैं सो का टोआ का। सोह परिभाषित करता है साइन फलन को। साइन होता है सम्मुख भुजा बटा कर्ण, इसे यहाँ लिखते हैं, साइन होता है सम्मुख भुजा बटा कर्ण। अब इस कोण की कौन सी सम्मुख भुजा है? ये देखिए, ये इस कोण के ठीक सामने है, तो ये कोण सम्मुख है भुजा सात के। यहाँ पर लिखते हैं सात, तो सात यहाँ पर है सम्मुख भुजा। अब कर्ण, सम्मुख भुजा बटा कर्ण, और कर्ण है वर्गमूल पैंसठ, तो यहाँ बटा वर्गमूल पैंसठ होगा। और अगर हम इसका भी परिमेयकरण करना चाहें तो हम गुणा कर सकते हैं वर्गमूल पैंसठ को बटा वर्गमूल पैंसठ से। अब अंश में होगा सात वर्गमूल पैंसठ और हर में केवल पैंसठ होगा। अब बात करते हैं टेंजेंट की। Let us do the tangent. तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि टेंजेंट क्या होगा थीटा का, एक बार फिर प्रयोग करते हैं सो का टोआ का। तो टोआ परिभाषित करता है टेंजेंट को और हमें पता चलता है कि टेंजेंट बराबर होगा सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा के। तो यहाँ लिखते हैं ऑपोजिट ओवर एडजेसेंट साइड। तो इस कोण की कौन सी भुजा सम्मुख है ये हम ज्ञात कर चुके हैं। ये भुजा सात इस कोण के ठीक सामने है, it is opposite seven. तो ये होगा सात बटा, अब इसकी कौन सी संलग्न भुजा है, ये भुजा चार है, ये इसकी संलग्न भुजा है चार, तो ये होगा सात बटा चार और हमारा काम खत्म। हमने सभी त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल लिए हैं थीटा के। आइए एक और प्रश्न लेते हैं, पर इस बार थोड़ा मुश्किल प्रश्न लेते हैं क्योंकि अभी तक हम केवल मान ज्ञात कर रहे हैं साइन के, टेंजेंट के, इसलिए इसे आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पर एक और समकोण त्रिभुज बनाते हैं। Let's make another right triangle. या ध्यान रहे कि आज हम केवल समकोण त्रिभुज की बात कर रहे हैं। अब मान लेते हैं कि कर्ण की लंबाई है चार और इस भुजा की यहाँ पर लंबाई है दो, और मान लेते हैं कि यहाँ इस भुजा की लंबाई है दो गुणा वर्गमूल तीन के। चलिए पहले इसे चेक करते हैं। तो इस भुजा का वर्ग, इसे यहाँ लिख लेते हैं, दो वर्गमूल तीन का वर्ग जमा दो का वर्ग, ये बराबर होगा, ये है दो तो ये होगा चार गुणा तीन जमा चार के, जो बराबर होगा बारह जमा चार यानी सोलह के, और सोलह वास्तव में चार का वर्ग होता है तो ये बराबर होगा चार के वर्ग के। It does equal four squared तो हम कह सकते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय को संतुष्ट करता है। और अगर आपने ज्योमेट्री में कुछ पढ़ा हो तीस साठ नब्बे त्रिभुज के बारे में तो शायद आप पहचान जाएँ कि ये एक तीस साठ नब्बे त्रिभुज है। तो ये यहाँ पर है एक समकोण। इसे हमें पहले ही बना लेना चाहिए था ताकि आप समझ जाते कि एक राइट ट्रायंगल है। तो ये कोण है तीस अंश और ये कोण यहाँ पर है, ये कोण है साठ अंश अ सिक्सटी डिग्री एंगल। तो ये 30 60 90 त्रिभुज है क्योंकि जो भुजा सम्मुख है 30 डिग्री कोण के, उसकी लंबाई कर्ण से आधी है। और जो भुजा सम्मुख है 60 डिग्री कोण के, वो तीन गुणा है इस भुजा की लंबाई के जो कि कर्ण नहीं है। वैसे हमारा आज का विषय 30 60 90 त्रिभुज या इसकी समीक्षा करना नहीं है, इसलिए अब हम ज्ञात करते हैं त्रिकोणमितीय अनुपात इन कोणों के। अब अगर हम आपसे पूछें या आपसे पूछा जाए कि साइन 30 डिग्री का मान क्या होगा, what is sine 30 degrees, ध्यान रहे ये ही नियम लागू होगा जब भी हमारे पास 30 डिग्री का कोण होगा और विषय होगा समकोण त्रिभुज। पर इसके बारे में विस्तार से हम फिर कभी बात करेंगे। अब चलिए ज्ञात करते हैं 30 साइन। ये देखिए ये कोण है 30 डिग्री का, तो हम इस समकोण का उपयोग कर सकते हैं और हमें याद रखना है सो का टोआ। तो पहले यहाँ लिखते हैं सो का टोआ। सो परिभाषित करेगा साइन फलन को। सो से पता चलता है कि साइन सम्मुख भुजा है बटा कर्ण के, तो साइन 30 डिग्री है सम्मुख भुजा जो कि है दो बटा कर्ण के, और कर्ण की लंबाई यहाँ है चार, जो हुआ दो बटा चार, जो कि बराबर होगा एक बटा दो के। इसलिए साइन 30 डिग्री हमेशा बराबर होगा एक बटा दो के, always equal to one half. अब ज्ञात करते हैं कोसाइन, यानी कोसाइन 30 डिग्री का मान ज्ञात करते हैं। एक बार फिर प्रयोग करते हैं सो का ठोआ का। तो काह परिभाषित करता है कोसाइन फलन को, और कोसाइन संलग्न भुजा बटा कर्ण होता है। तो ये है 30 डिग्री कोण और ये यहाँ पर है इसकी संलग्न भुजा, क्योंकि ये इसके बिल्कुल समीप है। तो ये होगा संलग्न भुजा बटा कर्ण, जो होगा दो वर्गमूल तीन बटा कर्ण यानी हाइपोटेन्यूज यानी चार। इसका सरलीकरण करते हैं और अंश और हर दोनों को भाग देते हैं दो से, और हमें मिलता है वर्गमूल तीन बटा दो। और अब अंत में टेंजेंट।
टेंजेंट 30 डिग्री कोण का फिर से प्रयोग करते हैं सोकाटोआ, और टोआ परिभाषित करता है टेंजेंट को, जो है सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा। और फिर से हम इस 30 डिग्री कोण को लेते हैं टेंजेंट ऑफ 30 डिग्रीज, तो सम्मुख भुजा है दो, ऑपोजिट is to, और संलग्न भुजा है दो वर्गमूल तीन, ये इसके बिल्कुल समीप है, एडजेसेंट यानी समीप, और ये है दो वर्गमूल तीन, तो ये बराबर होगा, दो कैंसिल हो जाएँगे और ये हुआ एक बटा वर्गमूल तीन के, या हम गुणा कर सकते हैं अंश और हर को वर्गमूल तीन से, और हमें मिलेगा वर्गमूल तीन बटा वर्गमूल तीन, और ये बराबर होगा अंश में वर्गमूल तीन बटा हर में केवल तीन के। यहां पर हमने यहां इनका परिमेयकरण किया है, वर्गमूल तीन बटा तीन। चलिए अब इसी त्रिभुज में त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करते हैं कोण 60 डिग्री का, फॉर the 60 degree angle. तो साइन 60 डिग्री का मान क्या होगा? अभी तक आप शायद समझने लगे होंगे। तो साइन है सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा, सोकटोआ। अब 60 डिग्री कोण की कौन सी भुजा सम्मुख है? ये है इसकी सम्मुख भुजा दो वर्गमूल तीन, यहां लिखते हैं दो वर्गमूल तीन। और अब 60 डिग्री कोण की संलग्न, सॉरी सम्मुख भुजा बटा कर्ण, हम पहले गलत बोल गए, तो यह है सम्मुख बटा कर्ण यानी दो वर्गमूल तीन बटा चार, चार यहां कर्ण है, और ये बराबर होगा वर्गमूल तीन बटा दो के। अब कोसाइन 60 डिग्री का मान क्या होगा? कोसाइन ऑफ 60 डिग्रीज। तो याद करिए सोकाटोआ, कोसाइन संलग्न भुजा बटा कर्ण होता है, और ये है संलग्न भुजा। देखिए ये बिल्कुल समीप है 60 डिग्री कोण के, तो ये होगा दो बटा कर्ण, और कर्ण की लंबाई है चार, और ये बराबर है एक बटा दो के। और अब अंत में टेंजेंट, तो टेंजेंट क्या होगा? टेंजेंट 60 डिग्री का मान क्या होगा? सोकाटोआ परिभाषित करता है कि टेंजेंट सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा होता है, तो 60 डिग्री कोण के सम्मुख भुजा की लंबाई है दो वर्गमूल तीन, इस कोण की संलग्न भुजा की लंबाई है दो, तो यह है 60 डिग्री कोण की संलग्न भुजा, सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा दो वर्गमूल तीन बटा दो जो बराबर है वर्गमूल तीन के। अब हम यहां एक पैटर्न देख सकते हैं, यानी कि साइन 30 डिग्री का मान कॉस 60 डिग्री के मान के बराबर है और कोसाइन 30 डिग्री का मान साइन 60 डिग्री के मान के बराबर है, और ये दोनों एक दूसरे के प्रतिलोम हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि आप इसे समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी प्रैक्टिस करते रहना आप।